हेलो फ्रेंड, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Rashid ki business ideas और मैं jarua Pashu Mandi से आप लोगों को एचएफ क्रॉस ब्रीड की गाय का डिटेल देने जा रहा हूं। तो वीडियो को अंत तक देखते रहें आप लोग। jarua Pashu Mandi सप्ताहिक Pashu Mandi है और ये प्रत्येक रविवार को मंडी लगता है, संडे के दिन। और ये मंडी बिहार की राजधानी पटना से मात्र 25 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और हाजीपुर रेलवे स्टेशन से इस मंडी की दूरी मात्र तीन किलोमीटर है। तो इस मंडी में आकर आप भी अपने dairy farm के लिए गाय परचेज कर सकते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले इन दो गाय का डिटेल देता चलूँ मैं, जो कि वीडियो भी काफ़ी लेट अपलोड कर रहा हूँ मैं, तो किसी वजह से वीडियो अपलोड नहीं कर रहा हूँ, वजह भी बताई थी कुछ वीडियो पहले। तो ये दोनों गाय का डिटेल देता चलूँ और एक हफ्ता दस दिन और वीडियो का दिक्कत है, थोड़ा सा परेशानी में हूँ। उसके बाद रेगुलर वीडियो देखने को मिलेगा अपने चैनल पे, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें अगर नए हैं तो चैनल पे। और ये दोनों गाय का सबसे पहले डिटेल देता चलूँ मैं। ये दोनों जो गाय देख पा रहे हैं आप, दोनों ही गाय दांत में मिल चुकी है। और ये जो राइट साइड वाली गाय देख रहे हैं, इसके नीचे अठारह लीटर दूध बताया जा रहा है और लेफ्ट साइड वाली जो गाय है इसके नीचे सत्रह लीटर दूध बताया गया है। दोनों के अडर को एक बार और दिखाऊंगा करीब से। हालांकि बॉडी वेट में लेफ्ट वाली गाय ज़्यादा भारी है, लेकिन मिल्किंग में राइट साइड वाली गाय काफ़ी बढ़िया है। एक बार दोनों का और अडर देख सकते हैं आप, काफ़ी शानदार। राइट वाली अठारह लीटर और लेफ्ट साइड वाली सत्रह लीटर मिल्किंग कैपेसिटी में है। दोनों गाय दांत में मिल चुकी है और fifty five fifty five thousand दोनों का प्राइस रखा गया है। पचपन हज़ार पचपन हज़ार, एक लाख दस हज़ार रुपया का ये जोड़ी है और दोनों के नीचे बच्चा फीमेल है और ये प्राइस फिक्स नहीं है, कम ज़्यादा कर दिया जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं वीडियो में और भी कुछ अच्छी गाय का डिटेल जानते हैं। और यहाँ पर एक बछिया देखने को मिली है जो कि फर्स्ट टाइमर दो दांत में है और काफ़ी बढ़िया हाइट लेंथ की है। दो दांत में इतना बढ़िया तैयारी पे है बछिया, तो काफ़ी शानदार। नेक्स्ट ब्यात में इसके नीचे और भी मिल्क वगैरह बढ़ेगा, गाय काफ़ी बढ़िया बनेगी ये नेक्स्ट ब्यात में। ये दो दांत पे है अभी और इसके नीचे दूध दोनों समय का चौदह लीटर बता रहे हैं ये, लेकिन जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस है मेरे हिसाब से चौदह लीटर नहीं, दोनों टाइम का ग्यारह लीटर दस लीटर के आसपास दूध निकाल सकती है ये। और कीमत इस गाय का आज की मंडी में पैंसठ हज़ार रुपया रखा गया है, सिक्सटी फाइव थाउजेंड इस गाय का डिमांड किया जा रहा है। बच्चा इसके नीचे भी फीमेल है, ये प्लस पॉइंट है। तो मुझे ये गाय काफ़ी पसंद आई, बहुत ही शानदार गाय है, देख सकते हैं मात्र दो दांत। अगले ब्यात में ये गाय काफ़ी बढ़िया तैयार होगी, तो एक सीजन वेट करना होगा, इससे बढ़िया मिल्क लेना है तो। चलिए अगली गाय की तरफ बढ़ते हैं और एक और नई गाय यानी चार दांत पे है।
और ये गाय भी जो है अपने पहले ब्यात में ही बताई जा रही है, लेकिन थोड़ा सा सस्पेंस हो जाता है। व्यापारी भाई जो होते हैं दो ब्यात की गाय को भी एक ब्यात बता देते हैं, तो ये सब चीज़ क्लियर आप लोग देख लें पहले। और ये सब पहचानने का रीज़न होता है किस टाइप से आप दांत से पहचान सकते हैं, बहुत सारे लोग उसके थनों से भी पहचानते हैं। तो बहुत एक्सपीरियंस वाले लोग होते हैं तो गाय को परचेज़ करते हैं मंडी से ये सब चीज़ देखने के बाद। तो आपको मैं ये रिकमेंड करूंगा, सलाह दूंगा कि मंडी में आए तो जानकार लोगों के साथ आएँ। अगर फर्स्ट टाइम मंडी आ रहे हैं तो थोड़ा सा होशियारी से और जानकार लोग के साथ आएँ, ज़्यादा बेहतर होगा। ये जो गाय है चार दांत पे है और चौदह लीटर दूध है इसके नीचे। साठ हज़ार रुपया इस गाय का कीमत रखा गया है। बच्चा इसके नीचे भी फीमेल है, बछिया बच्चे के साथ में है। एक बार बच्चे को दिखा देना चाहूँगा, देख सकते हैं ये बछिया बच्चा है इसके नीचे, जो कि बच्चा भी देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया है, मात्र दस दिन का बच्चा है ये। और अगली गाय यहाँ पर, जो कि ये गाय भी dairy farm के लिए बहुत ही बेस्ट गाय मैं समझता हूँ, जो कि मिल्क वगैरह भी काफ़ी बढ़िया है। दांत में छः है, ब्यात इसका दूसरा बताया जा रहा है, दूसरे ब्यात पे ये गाय है। और इसके नीचे दूध दोनों समय का अठारह लीटर बताया जा रहा है ऑनर द्वारा। एक बार बैक साइड से इसका बढ़िया से अडर कवर करना चाहेंगे। वीडियो को पूरा देखते रहें आप लोग। और ये पीछे साइड से जो इसके थनों की बनावट है देख सकते हैं। अठारह लीटर दूध बताया गया है। गाय दूसरे ब्यात में है, छः दांत पे। और सिक्सटी सेवन थाउजेंड इस गाय का प्राइस रखा गया है, सड़सठ हज़ार रुपया। बच्चा इसके नीचे मेल है, बछड़ा बच्चा है। तो गाय मेरे हिसाब से काफ़ी बढ़िया है, चारों थनों के बीच में गैपिंग भी काफ़ी बढ़िया है। तो इस तरह की गाय आप dairy farm के लिए ले सकते हैं, जो कि मिल्किंग में काफ़ी अच्छी गाय है। अठारह बता रहे हैं, उम्मीद है कि पंद्रह लीटर दोनों टाइम में दूध निकालेगी ये गाय। और अगली गाय जो यहाँ पर देखने मिल रही है, इसका भी डिटेल देता चलूँ। गाय बहुत है, लेकिन मंडी में गाय का वीडियो कवर करने में थोड़ा सा दिक्कत आ रहा है मुझे। मेरा पर्सनल दिक्कत की वजह से बता रहा हूँ, मंडी में मुझे कोई दिक्कत नहीं हो रही है, लेकिन कोशिश किया मैंने कि आपको कुछ ना कुछ जानकारी दी जाए। लगभग बारह तेरह दिन हो गया वीडियो अपलोड नहीं किया हूँ। तो ये गाय जो है आपको इसका डिटेल दे देता हूँ। दांत में मिली हुई है ये गाय और पंद्रह लीटर दूध बताया जा रहा है इस गाय के नीचे में। और इस गाय का कीमत फोर्टी नाइन थाउजेंड रखा गया है, उनचास हज़ार रुपया कीमत मांगा जा रहा है, जो कि दांत में मिली हुई है। और मेरे हिसाब से ये गाय तीसरी चौथी हो सकती है। और बच्चा इसके नीचे बछड़ा है, मेल बच्चे के साथ में है। तो इसी तरह का मंडी लगा है और नेक्स्ट पार्ट फिर इसका कोशिश करूंगा बनाऊं। तो वीडियो को यहीं करते हैं अंत। वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।